इस वीडियो में हम लोग एक नया चैप्टर स्टार्ट करेंगे और इस चैप्टर में हम Digestive system के बारे में डिस्कस करेंगे और इस वीडियो में हम माउथ और टीथ के बारे में डिस्कस करेंगे। प्रीवियस क्लास में हमने अपने बॉडी के डिफरेंट सेंस ऑर्गन्स जैसे टंग, ईयर, स्किन, नोज और आईज के बारे में डिस्कस किया था। इन सभी ऑर्गन को बाहर से देखा जा सकता है, इसलिए इन्हें एक्सटर्नल ऑर्गन्स कहते हैं। कई ऐसे ऑर्गन्स हैं जो हमारे बॉडी के अंदर मौजूद हैं और उन्हें बाहर से नहीं देखा जा सकता है। ऐसे ऑर्गन्स को इंटरनल ऑर्गन्स कहा जाता है। हमारा बॉडी एक बहुत ही कॉम्प्लेक्स सिस्टम है, मीन्स इसको आसानी से समझा नहीं जा सकता है। यह डिफरेंट ऑर्गन के हेल्प से एक मशीन की तरह वर्क करता है, जैसे एक मशीन के अलग-अलग पार्ट मिलकर एक वर्क को परफॉर्म करते हैं, ठीक उसी तरह से बॉडी के अलग-अलग पार्ट मिलकर एक सिस्टम बनाते हैं। डिफरेंट डिफरेंट सिस्टम जैसे mouth, food pipe, stomach, small intestine एक साथ मिलकर Digestive system बनाते हैं। Digestive system, जो फूड हम खाते हैं उस फूड का क्या होता है? फूड में कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, फैट और अदर न्यूट्रिएंट या पोषक तत्व होते हैं। एक कॉम्प्लेक्स मटेरियल है जो हमारे Digestive system में सिंपलर फॉर्म में ब्रेक हो जाते हैं। इसी प्रोसेस को डाइजेशन कहा जाता है। चलिए समझते हैं माउथ, जो हमारे Digestive system का पहला पार्ट है, वह कैसे डाइजेशन प्रोसेस में हेल्प करता है। आप अपने फ्रेंड को माउथ ओपन करने के लिए कहिए और जब आप अपने फ्रेंड के माउथ के अंदर देखेंगे तो आपको टंग और डिफरेंट टाइप के टीथ नज़र आएंगे। टीथ के हेल्प से हम फूड को काटते हैं और चबाते हैं। टीथ हमारे फेस को एक शेप या आकार देता है। आपने देखा होगा कि लोग बूढ़े हो जाते हैं और जिनका दांत टूट जाता है उनका मुंह पिचक जाता है। टीथ के हेल्प से हम क्लियर बोल पाते हैं। टू सेट्स ऑफ टीथ। जब बच्चा जन्म लेता है तब उसके मुंह में दांत नहीं होते हैं। लगभग छः महीने बाद बच्चे के मुंह में पहला दांत आता है और तीन साल होते होते इन दांतों की संख्या बढ़कर बीस हो जाती है। इन बीस दांतों को टेम्पोररी टीथ कहते हैं क्योंकि ये दांत बाद में टूट जाते हैं और इनकी जगह नए दांत आ जाते हैं। इन दांतों को मिल्क टीथ भी कहते हैं। ये दांत छः साल से बारह साल के बीच टूट जाते हैं और इनकी जगह नए टीथ आ जाते हैं और इन टीथ को परमानेंट टीथ कहते हैं। इनकी संख्या बत्तीस होती है।
Types of teeth. Flat teeth. Mouth के सामने वाले टीथ को फ्लैट टीथ कहते हैं और इनका यूज़ फूड को काटने के लिए किया जाता है। फ्लैट टीथ को इंसीजर टीथ भी कहते हैं। इनकी टोटल संख्या आठ होती है। मीन्स ऊपर और नीचे के जबड़े में फोर फोर फ्लैट या इंसीजर टीथ होते हैं। पॉइंटेड टीथ। फ्लैट टीथ के दोनों साइड में एक शार्प और पॉइंटेड टीथ मीन्स नुकीला दांत होता है। इनका यूज़ फूड को फाड़ने के लिए किया जाता है। पॉइंटेड टीथ को कैनाइन टीथ भी कहते हैं। इनकी संख्या चार होती है। मीन्स ऊपर और नीचे के जबड़े में दो दो पॉइंटेड या कैनाइन टीथ होते हैं। Broad and grooved teeth. Mouth के बैक साइड या पीछे मौजूद दांत चौड़े होते हैं और उनमें ग्रूव मीन्स हल्के हल्के गड्ढे बने होते हैं। इनका यूज़ फूड को चबाने और ग्राइंड करने के लिए किया जाता है। ब्रॉड और ग्रूव्ड टीथ को प्री मोलर और मोलर टीथ भी कहते हैं। प्री मोलर की संख्या आठ होती है। मीन्स ऊपर के जबड़े में चार और नीचे के जबड़े में चार टीथ होते हैं। प्रीमोलर टीथ कैनाइन टीथ के ठीक बाद में या बगल में आते हैं। मोलर टीथ की संख्या बारह होती है। मीन्स ऊपर के जबड़े में सिक्स और नीचे के जबड़े में सिक्स टीथ होते हैं। केयर ऑफ टीथ। टीथ हमारे लिए बहुत इम्पोर्टेंट हैं। हमें उनका ध्यान रखना चाहिए। अगर हम अपने दांतों की देखभाल नहीं करेंगे तो वे खराब होकर टूटने लगेंगे। वे टू प्रोटेक्ट टीथ। हमें अपने दांतों को सुबह और रात में सोने से पहले ब्रश से साफ़ करना चाहिए। हमें खाना खाने के बाद मुंह को अच्छे से धोना चाहिए। हमें स्वीट मीन्स मिठाई, शुगर, स्नैक्स और सॉफ्ट ड्रिंक को नहीं पीना चाहिए। हमें अपने दांतों को डेंटिस्ट मीन्स दांत के डॉक्टर से रेगुलर चेकअप करवाना चाहिए। हमें फल जैसे सेब, अमरूद, वेजिटेबल्स जैसे मूली, गाजर ये सभी खाना चाहिए। ये हमारे मसूड़ों को हेल्दी रखने में हेल्प करते हैं। इससे हमारे मसूड़ों का एक्सरसाइज भी होता है। हमें जर्म या कीटाणुओं को दूर करने के लिए टंग को टंग क्लीनर से साफ करना चाहिए। हमें मजबूत दांतों के लिए कैल्शियम युक्त फूड जैसे एग, मिल्क और मिल्क से बने प्रोडक्ट को खाना चाहिए। चलिए जानते हैं सही तरह से ब्रश कैसे किया जाता है। हमें ब्रश से ऊपर और नीचे वाले जबड़े के दांतों को साफ करना चाहिए। इसके बाद हमें माउथ के पीछे वाले दांतों को इस तरह से साफ करना चाहिए। ब्रश करते समय हमें ब्रश को सर्कुलर वे में मूव कराना चाहिए।
डू यू नो अगर शुगर और बैक्टीरिया टीथ पर लंबे समय तक रह जाएँ तो वे दांतों में सड़न पैदा कर सकते हैं। दांतों का आउटर पार्ट वाइट कलर के सबस्टेंस से ढका होता है, जिसे इनेमल कहते हैं। यह ह्यूमन बॉडी में प्रेजेंट सबसे स्ट्रॉन्ग मटेरियल है।